Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर आपका 38, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 38। सबसे पहले हमने 37 तक एक एक करके डिस्कस कर लिए है। क्वेश्चन नंबर आपके सामने दिखाई दे रहा है, ठीक है, 38 सिलिकॉन, ठीक है, क्या है 38 कह रहा है उद्योगों में सिलिकॉन पर टिप्पणी लिखिए, ठीक है। उद्योगों में या इंडस्ट्रीज में जो आपके सिलिकॉन है इनका क्या यूज होता है, कहाँ कहाँ ये सिलिकॉन्स आपके प्रयोग में लाए जाते हैं, ठीक है। तो इस तरह से क्या बताना है, इसके बारे में आपको बताना है, ठीक है। सिलिकॉन, ठीक है, ऐसे यौगिक जिनमें आपका सिलिकॉन पाया जाता है, ठीक है, तो वो सभी क्या होते हैं आपके सिलिकॉन होते हैं, ठीक है। तो इन पर क्या करना है, शॉर्ट नोट लिखना है आपको कि जो सिलिकॉन्स हैं वो इंडस्ट्री में किस तरह से उपयोग किए जाते हैं, ठीक है। तो उस बात करते हैं सिलिकॉन्स के उद्योगों में उपयोग की। कह रहा उद्योगों में सिलिकॉन्स का उपयोग क्या क्या उपयोग है, अच्छे से आपको पढ़ना है, ठीक है। इसमें कोई बहुत ज़्यादा समझने वाली बात नहीं है, ये कुछ पॉइंट है जिनको आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए पहला पॉइंट क्या है, कह रहा है एल्यूमिनियम पत्ती मिलाकर पेंट बनाने में, ठीक है। सिलिकॉन के साथ में एल्यूमिनियम की पट्टी मिलाकर क्या कर दो भैया, पेंट बना दो, ठीक है। सिलिकॉन और एल्यूमिनियम की पट्टी, तो इनसे इसके साथ में क्या बन जाएगा आपका पेंट बन जाएगा। सबसे पहला उपयोग हो गया। दूसरा उपयोग कह रहा है एल्यूमिनियम युक्त सिलिकॉन पेंट 400 डिग्री सेंटीग्रेड ताप सहन कर सकता है। कितना? एल जो हमने पेंट बनाया सिलिकॉन प्लस एल्यूमिनियम की पत्ती का, तो ये ऐसा पेंट है जो आपका 400 डिग्री सेंटीग्रेड तक टेम्परेचर को सहन कर सकता है, ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। थर्ड कह रहा है उच्च ताप तथा मौसम द्वारा अप्रभावित पेंट TiO2 युक्त बनाने में, ठीक है। तो इससे ऐसा भी पेंट बनाया जा सकता है, किससे, सिलिकॉन से, जो आपका कैसा हो, उच्च ताप को सहन कर सकते कर सके और मौसम द्वारा अप्रभावित रहे, ठीक है। मौसम का और उच्च ताप पर उच्च ताप का इस पर किसी भी प्रकार का कोई परिवर्तन ना पड़े, ठीक है। तो ऐसा भी पेंट इससे बनाया जा सकता है, ठीक है, किससे, सिलिकॉन से। थर्ड फोर्थ कह रहा है साबुन प्रतिरोधी। कैसे साबुन प्रतिरोधी, मतलब साबुन लगाने पर उन पे साबुन का कोई असर ना पड़े, वसा निष्क्रिय तथा फलों के रस प्रति अक्रिय लेपन में, ठीक है। साबुन का प्रतिरोध होगा, मतलब साबुन प्रतिरोधी, साबुन लगाने पर उन पर कोई असर ना पड़े, ऐसी चीजें बनाई जाती हैं। और वसा निष्क्रिय यानी कि वसा पर इसकी कोई क्रिया ना हो, फलों के रस प्रति अक्रिय लेपन में, फलों के रस के प्रति कैसा होगा, अक्रिय होगा, वहां पर भी इनर्ट आपका इनएक्टिव रहेगा, ठीक है, उस पर भी कोई असर इसका नहीं पड़ेगा। फिफ्थ कह रहा है जल प्रतिरोधी लेपन में, ठीक है, तो इससे ऐसे लेपन बनाए जाते हैं जिन पर आपका जल का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, ठीक है। सिक्स विद्युत प्रतिरोधी कार्यों में, ठीक है, कुछ ऐसी वस्तुएं होती हैं जिनमें विद्युत का चालन होता है लेकिन उनको हम डायरेक्टली नहीं पकड़ सकते, इसलिए कुछ ऐसी सिलिकॉन्स का प्रयोग किया जाता है जहां पर क्या होगा आपका विद्युत प्रतिरोधी कार्यों में, जो किसका काम करेंगे, विद्युत का प्रतिरोध करेंगे, ठीक है, विद्युत का क्या करेंगे, प्रतिरोध करेंगे। तो ऐसे भी वस्तुएं इससे बनाई जाती हैं, ठीक है, इंडस्ट्रियल एरिया में। कह रहा है सांचा बनाने में, अब इससे सांचे भी बनाए जाते हैं, ठीक है, क्या बनाया जाता है आपका, सांचे भी बनाए जाते हैं, ठीक है, सांचे में डालकर कोई नई वस्तु आप बना सकते हैं, ठीक है, तो वो क्या होते हैं आपके सांचे। कह रहा है सिलिकॉन तरल या तेल के उपयोग में, अब क्या करना है, तरल या तेल के उपयोग, ठीक है, किसके, सिलिकॉन्स के। तो नंबर वन क्या हो जाएगा, जल ताप तरल के रूप में, क्या होता है आपका, जल चाप तरल के रूप में, ठीक है, जल चाप, ठीक है, हाइड्रोलिक तरल के रूप में इसका उपयोग होता है। दूसरा है परावैद्युत तरल के रूप में इसका उपयोग होता है, ठीक है, किसका, सिलिकॉन्स का, ठीक है, परावैद्युत तरल के रूप में। थर्ड आपका है जल मिश्रित पायस, ठीक है, क्या है, जल मिश्रित पायस, ठीक है, जल मिश्रित पायस। जल की अगर हम बात करें तो इसमें जो आपके छोटे छोटे कण होते हैं वो दूर दूर फैले रहते हैं, ठीक है, क्या करते हैं, दूर दूर फैले रहते हैं समान भाग में, ठीक है, तो वे क्या होते हैं आपके पायस होते हैं। इमल्सन सिलिकॉन वस्त्र उपयोग में, कागज उद्योग में, ठीक है, तो पायस सिलिकॉन क्या होगा आपका, वस्त्र उद्योग में भी इसका काम होगा और कागज बनाने में भी इसका काम किया जाता है, ठीक है, उपयोग में लाया जाता है। फोर्थ पॉइंट कह रहा है उच्च ताप तेल ऊष्मक बनाने में, ठीक है, उच्च ताप तेल ऊष्मक बनाने में भी आपका सिलिकॉन्स का उपयोग किया जाता है। फिफ्थ पॉइंट है उच्च निर्वात पंप बनाने में, ठीक है, कैसे पंप, उच्च निर्वात पंप, यानी कि कोई आपका स्पेस है, ठीक है, मान लो ये क्या है आपका कोई रूम है, ठीक है, तो यहाँ से क्या करना है, सभी वायु जो है आपको बाहर निकालनी है, क्या करनी है, सभी वायु, उसको निर्वात करना है, वैक्यूम करना है, ठीक है, तो उच्च निर्वात पंप बनाने में, ठीक है, बड़े बड़े जो आपके होल्स वगैरह होते हैं वहां से या ट्यूब वगैरह होते हैं तो उनसे वायु को बाहर निकालने के लिए एक पंप बनाया जाता है। ऐसा नहीं कि इसको वायु को धक्का दे दो वायु बाहर निकल जाएगी, ठीक है, तो पंप बनाया जाता है जो क्या करता है यहाँ से सारी वायु को धीरे धीरे बाहर निकाल देगा, ठीक है, तो फिर ये क्या हो जाएगा आपका एक निर्वात बन जाएगा, क्या बन जाएगा, निर्वात बन जाएगा, ठीक है। सिक्स कह रहा है निम्न ताप स्नेहक बनाने में, कैसे, निम्न ताप स्नेहक बनाने में भी आपके सिलिकॉन तेल का उपयोग, सिलिकॉन तेल के रूप में उपयोग किया जाता है। सेवन कह रहा है झाग प्रतिरोधी के रूप में, ठीक है, यानी कि झागों के प्रतिरोधी के रूप में, ठीक है, झागों का कोई असर ना पड़े तो ऐसी चीजें भी बनाई जाती हैं, ठीक है। अगला है सिलिकॉन्स रबड़ के उपयोग, ठीक है, सिलिकॉन्स रबड़ के क्या उपयोग हैं इसकी हम बात करेंगे। तो सिलिकॉन्स रबड़ के क्या उपयोग है, नंबर एक, विस्तृत ताप क्षेत्र में प्रत्यास्थ युक्त प्रयोग में, विस्तृत ताप क्षेत्र में, यानी कि बहुत बड़ा आपका क्षेत्र जो कैसा हो, आपका गर्म हो या जिस पर ताप का प्रभाव पड़ता हो, ठीक है, तो उसमें प्रत्यास्थ युक्त प्रयोगों में। दूसरा कह रहा है जेट एयरक्राफ्ट के जोड़ों को बंद करने में, जो आपके एयरक्राफ्ट या जेट विमान बनते हैं उनके जोड़ों को, ठीक है, जब जोड़ लगाए जाते हैं तो उन जोड़ों को बंद किया जाता है इसी से। थर्ड कह रहा है ऐसे विद्युत, ठीक है, थर्ड ऐसे विद्युत प्रतिरोधों के लिए जिसे गर्म कर सकते हैं, ठीक है, कुछ विद्युत प्रतिरोध, ऐसे विद्युत प्रतिरोधों में जो है रबर का उपयोग करते हैं, ठीक है, सिलिकॉन रबर का, जिनको हम गर्म कर सकते हैं, ठीक है, गर्म करने पर क्या होंगे, वो गर्म हो जाएंगे, जिनको हम डायरेक्टली नहीं छू सकते हैं, तो वहां पर भी हम क्या लगाएंगे, सिलिकॉन रबर का उपयोग कर लेते हैं, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है सिलिकॉन ग्रीस के उपयोग। अब क्या है भाई, सिलिकॉन ग्रीस के रूप में भी बनता है और उसका उपयोग क्या है ग्रीस के रूप में, ठीक है। उच्च ताप तथा उच्च गति पर कार्यरत वायरिंग, कार्यरत बाल वियरिंग में स्नेहक के रूप में, ठीक है, उच्च ताप और उच्च गति पर, ठीक है, बहुत तेज जो गति करते हैं उनमें कार्यरत क्या होता है, बाल वियरिंग में स्नेहक के रूप में, ठीक है, जिसे हम बेयरिंग कहते हैं, ठीक है, वेयरिंग, ठीक है, कुछ इस तरह का बना रहता है आपका वेयरिंग, उसमें स्नेहक या लुब्रिकेंट के रूप में ये जो काम में किया जाता है, ठीक है, लुब्रिकेंट के रूप में, ठीक है, स्नेहक, लुब्रिकेंट, लुब्रिकेंट के रूप में जो है इसका उपयोग किया जाता है, ठीक है। दूसरा हवाई जहाज़ों में स्नेहक के रूप में, ठीक है, तो हवाई जहाज़ों में भी ये स्नेहक या लुब्रिकेंट के रूप में उपयोग किया जाता है, ठीक है। तो इस तरह से आपका क्वेश्चन नंबर 38 जो कि उद्योगों में सिलिकॉन पर टिप्पणी पूछ रहा था, ठीक है, क्या पूछ रहा था, उद्योगों में सिलिकॉन्स का क्या यूज है या उद्योगों में सिलिकॉन्स पर क्या करना, आपको एक टिप्पणी लिखनी है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 38 आपका इस तरह से हो जाएगा, ठीक है। उम्मीद करते हैं समझ में आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ, बने रहिए हमारे साथ। तब तक के लिए thanks for watching and share the video. अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना।